दोस्तों, आप सभी का LTS में स्वागत करता हूं। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिएगा। अगर आपका डीमेट या ट्रेडिंग अकाउंट नहीं तो उसको खोलने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कोटक में, UPSTOX में, ZERODHA में, इन सब के लिंक्स हैं, आप फटाफट मोबाइल से ही अकाउंट ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे एक मेल है नीरज साहब का, उस मेल का हम उत्तर देने की कोशिश करेंगे। उनके कुछ शेयर्स हैं और वो अपनी लाइफ के बारे में कुछ कहना चाहते हैं, तो चलिए उस पर चर्चा करते हैं। नीरज साहब ने कहा, नमस्कार सर, सर आपके वीडियोस बहुत मोटिवेशनल होते हैं और हमें इंस्पायर करते हैं। मैं एक गांव से हूं, मैंने ग्रेजुएशन कर रखी है। सर पता नहीं क्यों जब मैं किसी को शेयर मार्केट के बारे में पूछता हूं या बताता हूं तो लोग बोलते हैं कि सट्टा market है, जो भी गया वो बर्बाद होके ही निकला है। मेरे घर वाले भी शेयर मार्केट इन्वेस्टमेंट में बिल्कुल भरोसा नहीं करते हैं। मैंने उनको समझाया बट उनको विश्वास नहीं होता। सर मैं फाइनेंशियल फ्री होके एक अच्छा सा स्कूल खोलना चाहता हूँ। सर मेरे पोर्टफोलियो में Alkyl Amines, Dixon Technologies, India Mart Intermesh, Deepak Nitrite, Granules India, IOL Chemicals and Pharmaceuticals, Bajaj Finserv, Bajaj Finance, Infosys, IRCTC shares हैं और मेरे पास तीस हज़ार कैश है। मुझे कृपया सजेस्ट करें मैं किस स्टॉक में इन्वेस्ट करूं। आगे लिखते हैं कि मुझे अभी IOL Chemicals and Pharmaceuticals and Granules में जो है लगभग पंद्रह परसेंट और इंडिया मार्ट में आठ प्रतिशत का जो है लॉस हो रहा है। मैं एक बीस हज़ार की छोटी सी नौकरी करता हूं। सर क्या मैं बारह पंद्रह साल में पाँच हज़ार की मंथली एसआईपी इन्हीं स्टॉक्स में करके एक बड़ी रकम बना पाऊँगा जिसमें मैं अपनी पारिवारिक जिम्मेदारी पूरी करके अपना सपना पूरा कर सकूं? धन्यवाद, आपके रिप्लाई का इंतज़ार रहेगा। आपका आभार एंड भगवान आपको लंबी आयु दे। रिप्लाई ज़रूर करें। थैंक यू नीरज साहब आपके अच्छे कॉम्प्लीमेंट्स के लिए। सबसे पहले मैं आपके कुछ लाइन लाइन पे चर्चा करूंगा कि पहले शुरू से लेते हैं, शुरुआत से हम चलते हैं कि किस प्रकार से आपने जो है अपने मेल में कुछ प्रश्न पूछे हैं जो काफ़ी जटिल है और कई सारे सिमिलर क्वेश्चंस बहुत सारे निवेशकों के होंगे जो बहुत सारे लोग नए आए हैं या फिर जो एग्जिस्टिंग है जो पैसे नहीं बना पा रहे हैं शेयर मार्केट से। देखिए, पहली चीज़ तो आपको दुनिया को बताने की ज़रूरत नहीं है कि आप stock market में निवेश करते हैं। जिससे पूछेंगे वो यही जवाब देगा या जिससे आप सलाह मशवरा करेंगे वो आपको यही जवाब देगा अगर अगले बंदे को नहीं पता है कि stock market है क्या। यहाँ पे ना तो किसी इंट्राडे की बात हो रही है, ना तो किसी फ्यूचर एंड ऑप्शंस या जो भी कॉल एंड पुट जितने भी इंस्ट्रूमेंट्स हैं जिनमें आप हैवी ट्रेडिंग करके मार्जिन लेके आप ट्रेड करते हैं उनमें बहुत ज़्यादा लॉस होता है। रही बात इन्वेस्टमेंट की, इन्वेस्टमेंट में क्या होता है कि आप किसी कंपनी के शेयर्स आप लेके रखते हैं, बट अगर कंपनी अच्छी नहीं है तो भी ज़रूर लॉस हो जाता है और आपका पैसा ख़त्म हो जाता है।
जैसे बहुत सारी कंपनियां, चाहे येस बैंक का एग्जांपल ले लें, जो लोग हाई पे लिए होंगे उनका तो पैसा ख़त्म ही हो गया। लेकिन बहुत सारी ऐसी और भी कंपनियां अनेक ग्रुप की हैं, मान लीजिए ए डी ए जी ग्रुप की हैं, आप देखेंगे आरकॉम वगैरह, आज उनकी क्या स्थिति है। तो इस तरीके से प्रॉफिट एंड लॉस होता रहता है इन्वेस्टमेंट में। तो सही चुनाव आपको जो अच्छा पैसा बना के देगा और गलत चुनाव आपके पैसे को ख़त्म कर देगा। तो बिल्कुल जिन्हें नहीं पता या जिन्हें पता भी है उनको भी लॉस होता है, लॉस सबको होता है। परंतु जो डाइवर्सिफिकेशन है, मान लीजिए कि आपने 15-20 कंपनियों में पैसे लगाए हैं, उसमें से 5-6 कंपनी ख़राब निकल गई, बाकी की कंपनियों ने इतना अच्छा परफॉर्म कर दिया कि आपका जो है लॉस वो छोटा पड़ जाता है, वो दिखाई नहीं देता, राइट। तो आइए उसी पे हम चर्चा करेंगे और पहली लाइन हम आपके लेते हैं कि चलिए, आपने कहा कि मेरे वीडियोस मोटिवेशनल होते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। आप एक गांव से हैं और आपने ग्रेजुएशन कर रखी है। आप एक गांव से हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि आप गांव के गरीब हैं या आपने ग्रेजुएशन कर रखी है तो आप बुद्धिमान नहीं हैं या आपका हक नहीं है कि शेयर मार्केट में आप निवेश ना करें, ऐसा नहीं है। देखिए, अगर आप हो सकता है कि मध्यम वर्गीय परिवार से आप बीस हज़ार रुपये महीने कमाते हैं, तो पहली चीज़ तो अपने आप को गरीब कहना बंद कर दीजिए। You are a graduate person, आपके पास डिग्री है, आप दुनिया के किसी भी कोने में अगर आपके पास विद्या है, आप कभी भूखे नहीं मरेंगे, ये आप लिख के ले लीजिए। पढ़ाई भी अलग-अलग किस्म की होती है, कुछ लोग पढ़ते हैं, कुछ लोग पढ़ के समझते हैं, तो समझना बहुत आवश्यक है। आप एक गांव से हैं, आप एक खुशनसीब हैं, आपके पास बहुत सारे ऐसे चांस हैं, आप बहुत लोगों के हीरो बन सकते हैं, बहुत लोग आपसे प्रेरित हो सकते हैं, आप बहुत लोगों के प्रेरणा स्रोत बन सकते हैं। आपके पास ये चांस है। जो ऑलरेडी अमीर है, जिनके पास 10 करोड़ है, 20 करोड़ है, उनके पास ये अवसर नहीं है। उनके लिए पैसे की वैल्यू ख़त्म हो जाती है एक समय के बाद। हो सकता है आपके गांव में हो या अलग शहर में हो या बड़े-बड़े बिजनेसमैन हो जिनके पास करोड़ों रुपए हैं, अरबों रुपए हैं, और आपकी एज के ही हैं, मान लीजिए उन्होंने भी जस्ट ग्रेजुएशन किया होगा, वो कंफ्यूज रहते हैं कि क्या करें। बहुत सारे लोग शेयर मार्केट में दस-दस करोड़ के पोर्टफोलियो लेके बैठे हैं, वो कंफ्यूज हैं क्या करें। वो सोने के बिस्किट नहीं खाएंगे, वो भी दाल चावल रोटी ही खाएंगे, पिज़्ज़ा खाएंगे, बर्गर खाएंगे, 5 स्टार होटल में खाएंगे, कितने खाएंगे। तो एक टाइम के बाद पैसे की वैल्यू ख़त्म हो जाती है। मगर आपका नेक मकसद है कि आपने कहा कि आप एक विद्यालय खोलना चाहते हैं, फाइनेंशियल फ्रीडम यानी कि एक अच्छा पैसा बना के पारिवारिक जिम्मेदारियों का निर्वहन करना चाहते हैं, जो कि अच्छा है। तो सबसे ज़्यादा जो कि जो आपका समाज है, जो आपका परिवार है, देखिए उनको भी नहीं पता शेयर मार्केट क्या है, और जिनको नहीं पता उनको शेयर मार्केट में आना भी नहीं चाहिए। आपने कभी ज़िंदगी में बाइक नहीं चलाई, आपने कभी ज़िंदगी में कार नहीं चलाई, आपने सीखी नहीं, और आज आप बाइक चलाने जा रहे हैं या कार चलाने जा रहे हैं और आप किसी पड़ोसी से पूछते हैं, अपने घर वालों से पूछते हैं कि आज मैं जा रहा हूँ हाईवे पे चलाऊंगा, तो लोग यही कहेंगे बेटा मत जा, वहाँ पे एक्सीडेंट हो सकता है, जान माल का नुकसान हो सकता है। इसी तरीके से शेयर मार्केट है। अगर आप इनकी बारीकियों के बारे में नहीं पता तो बहुत बड़ा जोखिम है, आपका पैसा ख़त्म हो सकता है। और जिस इंसान की छोटी पूंजी होती है, जब उसका पैसा ख़त्म हो जाता है तो उसकी एनर्जी ख़त्म हो जाती है, वो डिप्रेशन में आ जाता है, तमाम तरीके के अवसाद उसको घेर लेते हैं। तो इसलिए जब तक पूरी तरीके से जानकारी ना हो, निवेश नहीं करना चाहिए। परंतु मैं आपके स्टॉक्स पे चर्चा करूंगा और जैसा कि मैंने बताया कि अभी आप ये कहना बंद कर दीजिए कि आप किसी एक गांव से हैं, आप पढ़े लिखे हैं और आपके पास चांस है। बड़े आदमियों के पास चांस नहीं है, आपके पास चांस है, आपके पास अपना एक विज़न है। उस विज़न के लिए आपको ज़िंदगी भर लगना है और उस मकसद के लिए आप पैसे कमाना चाहते हैं। आइए उस पर चर्चा करते हैं। जो आपके स्टॉक्स हैं, मान लीजिए Alkyl Amine, Dixon Technology, India Mart, Deepak Nitrite, Granules, IOL, Bajaj Finserv, Bajaj Finance, Infosys, IRCTC, ये शेयर्स लिए हैं, ठीक है। अभी हम बताएं कि पाँच हज़ार रुपये अगर आप मंथली जो है इन्वेस्टमेंट करते हैं एसआईपी के मोड पे इन स्टॉक्स में, तो आपको पंद्रह साल बाद कितनी अमाउंट मिलेगी वो भी हम चर्चा कर लेंगे। लेकिन ज़रूरी नहीं कि आप बीस हज़ार की आज नौकरी कर रहे हैं तो इंक्रीमेंट नहीं होगा। हो सकता है कि साल दो साल बाद आपकी तीस हज़ार सैलरी हो जाए, हो सकता है पाँच साल बाद आपकी जो है सैलरी ज़्यादा हो जाए, पचास हज़ार हो जाए। तो उसी के अनुसार जो है सेविंग जितना कर पाएंगे उसको आप निवेश करते रहिए अच्छी कंपनियों में, तो आपका अच्छा खासा पैसा बनेगा। तो यहाँ पे जो अल्काइल अमाइन आपने केमिकल की बढ़िया कंपनी चुनी है, डिक्सन भी आपने अच्छा स्टॉक चुना है, इंडिया मार्ट भी एक अच्छा आपने ऑप्शन चुना है, आपने केमिकल के ज़्यादा कंपनियाँ चुनी हैं। हालांकि केमिकल का market अच्छा है, केमिकल का ज़्यादा चुना, लेकिन आप में एक सेक्टर मिसिंग है। तो पहली चीज़ तो जो आपने एनबीएफसी कंपनी चुनी Bajaj Finance, अगर आपने Bajaj Finance को चुना है ना तो उसकी पेरेंट को फिर छोड़ दीजिए, बजाज फिनसर्व को मत चुनिए। अगर आप बजाज फिनसर्व ले रहे हैं तो Bajaj Finance को फिर छोड़ दीजिए। आपके इसमें कोई एफएमसीजी कंपनी नहीं है, लेकिन जो लोग लॉन्ग रन के लिए जो अच्छे निवेशक हैं उनके पोर्टफोलियो में एफएमसीजी कंपनी होनी ही चाहिए। तो इस तरीके से हमने चर्चा भी की थी, तो आप चाहें तो वीडियोस भी देख सकते हैं एफएमसीजी की। और रही बात आपको जो लॉस हो रहा है ना आईओएल और इसमें इंडिया मार्ट में, तो देखिए ज़रूरी नहीं कि आपको हमेशा जो है प्रॉफिट ही हो। जैसा कि मैंने कहा कि आप इस चीज़ पे ध्यान मत दीजिए। अगर आपका लक्ष्य पंद्रह साल है, बारह साल है, पंद्रह साल है, तो आप इस चीज़ को बिल्कुल भी भूल जाइए कि आपको लॉस हो रहा है या फ़ायदा हो रहा है। मुझे बताइए, क्या आपकी क्वांटिटी जो भी आपने ली है वो कम हो गई है? अगर आपने किसी कंपनी के पाँच शेयर्स लिए हैं, उनकी वैल्यू कम है आज, तो क्या वो उसकी क्वांटिटी भी घट गई है क्या? क्या पाँच शेयर होके चार शेयर रह गए हैं? बिल्कुल नहीं ना। तो आप इस चीज़ पे फोकस करिए कि आपने अच्छी कंपनी का चुनाव किया है और दस साल तक आपको मैक्सिमम क्वांटिटी आपको इकट्ठी करनी है और उसकी वैल्यू जो भी होगी धीरे धीरे बढ़ती जाएगी, क्योंकि आपकी छोटी पूंजी है। अगर आपको कभी भविष्य में लगे कोई बहुत बड़ा परफॉर्मर बन गया है आपकी इन कंपनियों में, आप थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग भी कर सकते हैं। मान लीजिए कोई स्टॉक कई गुना हो गया, जैसे कि डिक्सन टेक्नोलॉजी एक, ये पिछले एक साल में पाँच छः गुना हो गया। तो समझदारी यही है कि कुछ प्रतिशत हिस्सा जो है अपना मूल निकाल लिया जाए, बाकी पड़ा रहने दीजिए, ताकि जो और अच्छी कंपनियां लिस्टेड हो रही हैं उनमें भी निवेश कर सकें। पैसे को इस तरीके से डाइवर्सिफिकेशन भी किया जा सकता है। या और भी सेक्टर्स नहीं है, मान लीजिए आपके इसमें ऑटो इंसलरीज का भी नहीं है। ऑटो इंसलरीज देखिए ऑटो सेक्टर से डिफरेंट है। ऑटो इंसलरीज ऑटो की जितनी भी कंपनियां उन पर मांग निरंतर बनी रहेगी, उसका भी आप चुनाव कर सकते हैं। या और भी अदर सेक्टर्स हैं, मान लीजिए कि कुछ अच्छे बैंक्स हो गए, उनमें भी निवेश कर सकते हैं। बट ओवरऑल जो कंपनी आपने चुनी है मुझे ख़राब नहीं लगी और मुझे लगता है कि पास्ट की इनकी परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छी रही है और आने वाले समय में भी अच्छा परफॉर्म करेंगे। हाँ, रही बात इंडिया मार्ट की, जो रिसेंटली लिस्टेड कंपनी एक दो साल पे, डिक्सन की, ये भी अच्छा परफॉर्म कर रही हैं और मुझे लगता है आगे भी करेंगी। तो आइए अब देख लेते हैं कि आपका पाँच हज़ार रुपये पंद्रह साल में कितना बनता है। ये देखिए यहाँ पे जो एस I P calculator में मैंने यहाँ पे लगा रखा फाइव थाउजेंड मंथली इन्वेस्टमेंट है आपका और तीस परसेंट सी ए जी आर. हमने तीस परसेंट यहाँ पे इसलिए रखा है कि कम से कम तीस परसेंट सालाना तो आपको मिल ही जाए। एक लॉन्ग रन में जो एनुअलाइज रिटर्न मिले आपको, तीस परसेंट मिले आपके पैसे का, तो वो बन जाएगा पंद्रह सालों में। जो आपका इन्वेस्टमेंट होगा वो करीब होगा नौ लाख और जो आपका गेन मिलेगा वो करीब मिलेगा एक करोड़ तिरसठ लाख पचपन हज़ार दो सौ सत्रह और आपका नौ लाख मिला के हो जाएगा एक करोड़ बहत्तर लाख पचपन हज़ार दो सौ सत्तर रुपये। तो करीब करीब ये पंद्रह सालों में आपको अमाउंट मिलने वाली है अगर आप पाँच हज़ार निवेश करते हैं और अगर आपको आपको थर्टी परसेंट का सी ए जी आर मिलता है। और मैंने थर्टी परसेंट इसलिए रखा है कि मैं आपने जो, जो आपने कंपनियां सेलेक्ट की है, मान लीजिए जो अल्काइल अमाइन है, Bajaj Finance है, दीपक नाइट्राइट है, आपको पता है अल्काइल अमाइन का जो सी ए जी आर निकल के आ रहा है दस सालों का सिर्फ, वो पैंसठ परसेंट निकल के आ रहा है। Bajaj Finance का चौवन पचपन परसेंट निकल के आ रहा है, दीपक नाइट्राइट का छप्पन परसेंट निकल के आ रहा है सी ए जी आर दस सालों का। आपने पंद्रह सालों में हमने तीस परसेंट ही रखा है और मुझे लगता है अभी भारत काफ़ी ग्रोथ करेगा, इंडिया कंपनियां काफ़ी ग्रोथ करेंगी, सेल्स ग्रोथ, प्रॉफिट ग्रोथ, जो एक्सपेक्टेड रिटर्न्स है वो थर्टी परसेंट ज़्यादा भी मिल सकता है। आपकी किस्मत, कुछ कंपनियां भले ही ख़राब निकल जाएं, कुछ कंपनियां अच्छा परफॉर्म भी कर सकती हैं। तो अच्छी कंपनियों का चुनाव ये मैटर करता है। तो मेरे विचार से आप फाइव थाउजेंड के एस I P करते रहिए, S I P is the best. चुपचाप अपने लक्ष्य के प्रति लगे रहें, किसी को मालूम भी ना पड़े कि आप निवेश भी करते हैं। अगर बहुत ज़्यादा ज़रूरी ना हो अपने परिवार के किसी सदस्य को बताइए कि मैं, जो भी नॉमिनी वगैरह होता है, या किसी आप पेरेंट्स को बता सकते हैं कि मेरा शौक़ है, मैं इतनी अपनी सेविंग का हिस्सा यहाँ पे निवेश करता हूँ। इतना वो फोर्स तो नहीं करेंगे कि मत करो, आपने अच्छी कंपनियाँ चुनी। हाँ, अगर आपने कोई दस बीस पैसे वाली या कोई ऐसी बेकार कंपनी चुनी होती तो मैं आपको खुद ही बता देता। तो मेरे विचार से आपने अच्छी कंपनियाँ ली हैं, मेरी शुभकामनाएँ हैं। और मेरी गुजारिश है जो, जो लोग वीडियो देख रहे हैं, अगर आपके भी कुछ सुझाव हों तो आप ज़रूर नीरज साहब को दे सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।